ये गौ माता जी पिछले साथ वर्षों से हमारी इस शौप में आ रही है और लगभग तीन बजे से साथ बजे के बीच में आती है और जब भी आती है आदी घंटे से लेके तही तीन घंटे तक बैठती है और जब भी आती है तो मुझे ऐसा लगता है कि 33 कोटी देव देवी स्वेम मा जगदंबा और मा लक्षमी के साथ हमारी शौप में आ रही है और हमें भरपूर प्रेम और भरपूर आशिरवाद प्रदान कर रही है आज आप सब भी जो यहां आए हैं मैं पूरी मीडिया का बहुत-बहुत सम्मान करता हूं और आपका विशेसकर में बहुत त देश और दुनिया में आप यह गव माता की प्रेम अद्विती कहानी पहुंचाने में जो आप कारे कर रहे हैं यह निश्चित तोर पर अनुमोदनी है प्रशंशनी है वो माता एक तो बहुत अद्विती माता है और हम लोग जैन धर्म से हैं महावीर भगवान के कि बच्पन में हमें भोजन करने देने से पहले गव माता जी को रोटी देने का एक घर के अंदर में बिल्कुल यह प्रथा चलती थी वहीं से एक मन में आया और हमारी गुरवरिया है मनोहर स्रीजी मारे सहब के शिश्या प्रिगावत्ती स्रीजी मारे सहब उन्होंने बच हुआ कि हमारे प्रेड़ना शुरूत तो हमारे परमात्मा गुरू और मतापीता रहे हैं यह गवाटा एक्षवली जो यह गवाटा है मैं आपको एक दाव बता देता हूं घर पे जो गवाटा आती है तो घर पर ऐसे मेरे साथ में रहती है और इसके साथ में भोजन भी करत करてा हो उसी प्रकार साली में जो रोटी आती है मेरी यह रोटी को घुमा कर खाती ही मतलब पर्वभी और पड़ी खुशी होती है जब इसको देखता हूँ और मुझे मेरे जब बोजन करती मुझे लगता है कि साक्षात में परमात्मा को 33 कोटी देव देवी को भोग लगा कर मैं उनका प्रशाद ग्रहन कर रहा हूं